मंत्री जगदीश देवड़ा के भाई को कर्मचारी आवास कॉलोनी की मूलभूत सुविधा को लेकर 25 सालों से भटकना पड़ रहा, नहीं हो रही सुनवाई। मंदसौर के कर्मचारी आवास कॉलोनी की मूलभूत सुविधा को लेकर मध्य प्रदेश शासन के मंत्री जगदीश देवड़ा के भाई डॉक्टर रमेश देवड़ा द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि नगर पालिका द्वारा टैक्स एवं जलकर एवं अन्य प्रकार का टैक्स ले रही है, पर सुविधा के नाम पर कोई व्यवस्था नहीं है। मूलभूत सुविधा को लेकर 25 सालों से कर्मचारी, अधिकारी, नगरपालिका एवं कलेक्टर कार्यालय के चक्कर काट रहे हैं, पर कोई भी सुनने वाला वहाँ नहीं है। आँखों पर पट्टी और कानों में रुई डालकर अधिकारी से लेकर कर्मचारी सभी बैठे हैं और हम लोगों को इस तरह यहाँ भटकना पड़ रहा है। कुछ कर्मचारी तो रिटायर हो चुके हैं, उन्हें वहाँ पर निर्माण भी करना है। ऐसे में वहाँ पर कोई सुविधा नहीं होने के कारण कई तरह की असुविधा हो रही है। कर्मचारी आवास कॉलोनी को नगरपालिका ने ही विकास कार्य के लिए विकसित किया था। वर्ष 2000 में विकसित हुई थी और आज तक लगभग 200 से 300 परिवार निवासरत हैं और इस कॉलोनी का 25 वर्ष पहले विकास हुआ था और उसके बाद कोई विकास नहीं हुआ। पाइपलाइन सड़क टूट गई एवं अन्य समस्याएँ हो रही हैं एवं कर्मचारी आवास कॉलोनी के कुएँ में पानी सप्लाई कर रही है। नगर पालिका पैसे भी वसूले जा रहे हैं, लेकिन सड़क नालियाँ बगीचे का विकास कार्य की जब बात करें तो यह कहा जाता है कि नगर पालिका में हस्तांतरित नहीं है। यह नगर पालिका का दोहरा चरित्र है। बुधवार को मीडिया से चर्चा करते हुए इस तरह की बातें कही गई है। इस मामले को लेकर क्षेत्रीय पार्षद भारती धीरज पाटीदार ने भी नगरपालिका अध्यक्ष से इस मामले को लेकर चर्चा की और इस समस्या को लेकर निकाल होता है उसको लेकर भी चर्चा की गई।
हाँ हम कर्मचारी आवास कॉलोनी के निवासी हैं, जो कि प्लाट वहाँ पर करीब 25 साल पूर्व सबको आवंटित हुए हैं। वहाँ पे सभी कर्मचारी हैं, बहुत से कर्मचारी उसमें सेवानिवृत्त हो गए हैं, उन्होंने अपने मकान और आवास भी बनाए हैं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है, वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, विकास कार्य बिल्कुल अवरुद्ध है। उसके साथ ही जो टैक्स है वो सभी नगर पालिका के द्वारा लिया जा रहा है, मतलब विद्युत कर, विकास कर और नामांतरण संबंधी शुल्क भी लिया जा रहा है, रजिस्ट्री के लिए भी लिया जा रहा है। तो दोहरी मार वहाँ के जो आवासियों को, जल वहाँ के निवासियों को दोहरी मार हो रही है। एक तरफ कर्मचारी आवास निगम उनसे पैसा लेता है और दूसरी तरफ नगर पालिका लेती है, लेकिन डेवलपमेंट के नाम पर कोई भी आगे नहीं आ रहा है। तो ये समस्या करीब 25 साल से वहाँ के आवास कर्मचारी झेल और निवासी झेल रहे हैं। इसके कारण ही वहाँ के जो अन्य प्लाट हैं उनमें निर्माण कार्य भी नहीं हो रहा है, आधे अधूरे प्लाट वैसे ही खाली पड़े हैं, बहुत सौ की रजिस्ट्री नहीं हो पाती है। तो हम लोग यहाँ पर अध्यक्ष महोदय को ज्ञापन देने के लिए इसलिए आए हैं कि इसका त्वरित समाधान किया जाए, इस कॉलोनी को नगर पालिका के हैंडओवर हस्तांतरित कर लिया जाए शीघ्र से शीघ्र, ताकि समस्या सभी समस्याओं का निराकरण शीघ्र हो सके।
कितनी बार आपने आपके द्वारा शिकायत की गई?
आ, करीब करीब हम सब मान के चलिए कि इन 25 वर्षों में 50 बार ये शिकायतें सभी डिपार्टमेंट को दे चुके हैं जो इससे संबंधित है। जिलाधीश महोदय को भी दिया है। जिलाधीश महोदय ने इसमें एक सार्थक पहल करते हुए दोनों ही विभागों को साथ बैठ करके समन्वय के साथ में इसका हल करने के लिए बोला है, लेकिन अभी उसका कोई भी परिणाम नहीं मिला है।
क्या शुभ नाम है आपका?
डॉक्टर रमेश देवड़ा।
निश्चित रूप से वार्ड नंबर उनचालीस में कर्मचारी कॉलोनी है, जहाँ पर अधिकतर हमारे रिटायर्ड कर्मचारी लोगों का निवास है और लगातार लंबे समय से वहाँ सुविधाओं को लेकर मांग उठी है। नगर पालिका हमेशा उसमें कई कानूनन अड़चन बताते हुए कर्मचारी आयोग के द्वारा उस कर्म कॉलोनी का निर्माण किया गया था, लेकिन उसको हैंड ओवर करने का जो प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं कागज़ों में उलझा हुआ है। और मैं भी अभी लगातार माननीय अध्यक्ष जी से भी बात करी, सीएमओ से भी बात करी, माननीय कलेक्टर महोदय ने जो पत्र लिखा है वो बहुत सार्थकता के साथ पत्र लिखा है। उसमें निराकरण के लिए उन्होंने लिखा है। नगर पालिका सीएमओ को उन्होंने अवगत कराया है कि इसको किस प्रकार से अपन हस्तांतरित कर सकते हैं और नगर पालिका इसमें क्या भूमिका निभाकर इसको किस प्रकार से तुरंत इसका समाधान किया जाए। तो निश्चित रूप से अभी माननीय अध्यक्ष हमारे रमा देवी गुर्जर जी को ज्ञापन यहाँ के क्षेत्र की बड़ी संख्या में हमारे सभी अधिकारीगण और जो वहाँ निवास करते हैं वो सब आए थे और उन्होंने ज्ञापन दिया है। अब इस ज्ञापन को लेकर हम तथ्यात्मक दृष्टि से सीएमओ के साथ बात करेंगे और इसका समाधान बहुत जल्दी से जल्दी हो, क्योंकि सुख सुविधाओं से वंचित रखना कहीं ना कहीं एक मानव अधिकार का हनन भी है। तो मैं ये चाहूँगा कि हमारे जनप्रतिनिधि और अधिकारी वर्ग इसको गंभीरता से लेते हुए तुरंत इसका निराकरण करें।